नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Studykar चैनल में स्वागत है। दोस्तों, एक बड़ी खबर आ रही है कि मध्य प्रदेश में आरक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। इसे हरी झंडी दी है गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी ने। यह सरकार का एक बड़ा फैसला है। लॉकडाउन के चलते जो पुलिस बल की संख्या है उसकी ज़्यादा ज़रूरत है मध्य प्रदेश में। इसको देखते हुए आरक्षकों की भर्ती की मंजूरी दे दी गई है। लॉकडाउन के कारण कई लोगों की नौकरियाँ गईं। ऐसे में मध्य प्रदेश सरकार ने पुलिस विभाग में लगभग बयालीस सौ पदों पर आरक्षकों की भर्ती का बड़ा फैसला किया है। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने शुक्रवार को पीएचक्यू में बैठक के बाद फाइल पर साइन कर दिया है। पुलिस विभाग में कुछ और पदों से जुड़े फैसले को लेकर केंद्र की मंजूरी भी ली जाएगी। दोस्तों, एक और खबर यह है कि उद्योगों की सुरक्षा के लिए सिंगरौली भेजे गए कुछ जवानों को वापस भी सरकार बुलाएगी। लॉकडाउन के बाद मध्य प्रदेश सरकार में पहली बार भर्तियाँ शुरू करने जा रही है। सबसे पहले पुलिस विभाग में 4200 लगभग पदों की भर्ती होगी। यह फैसला शुक्रवार को पुलिस मुख्यालय पीएचक्यू में पुलिस अधिकारियों से बैठक के बाद गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने किया। इसके साथ ही उद्योगों की सुरक्षा के लिए सिंगरौली भेजे गए जवानों को भी वापस बुलाने को चर्चा की गई है। सरकार वहाँ से जवानों को वापस बुला सकती है। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने पीएचक्यू में डीजीपी समेत अन्य अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें उन्होंने लगभग बयालीस सौ पदों के भर्ती के प्रस्तावकों को मंजूर, मंजूरी दे दी है। मिश्रा जी ने कहा कि लॉकडाउन के दौरान पुलिस बल ने, पुलिस ने बड़े स्तर पर बहुत प्रशंसनीय कार्य किया है। आने वाले समय में पुलिस विभाग की ज़रूरतों को देखते हुए पुलिस बल बढ़ाने का निर्णय किया गया है। इसके साथ ही पुलिस विभाग में कुछ और पदों से जुड़े फैसलों की मंजूरी के लिए केंद्र सरकार को भी प्रस्ताव भेजा गया है। इससे युवाओं में नए अवसर बनने की संभावना है। दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके अलावा ड्रेस और गन में भी सुधार को लेकर चर्चा की गई है। तो दोस्तों, ये थी एक ब्रेकिंग न्यूज़ जो सरकार ने अभी हाल ही में बड़ा फैसला लिया। तो दोस्तों, तैयारी में आप सभी जुट जाएँ, क्योंकि ये भर्ती लगभग तय है कि सितंबर, अक्टूबर या फिर आप कह सकते हैं कि साल के अंत में हो सकती है। तैयारी आप अभी से जुट, तैयारी में अभी से जुट जाएँ। दोस्तों, ऐसी ही नोटिफिकेशंस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद आप सभी का।